2020 में लॉन्च हुई टाटा मोटर्स की इलेक्ट्रिक एसयूवी टाटा नेक्सन कम समय में ही सबसे ज़्यादा पॉपुलर इलेक्ट्रिक कार बन गई। ये लगातार नए ग्राहकों की पसंद बनती जा रही है और सबसे ज़्यादा बिकने वाली इलेक्ट्रिक कार बन गई है। यानी कि केवल तीन साल के कम समय में ही नेक्सन पचास हज़ार यूनिट्स की बिक्री के साथ सबसे ज़्यादा घरों में एंट्री करने वाली ईवी बन गई। कुल मिलाकर नेक्सन और इसके अलग अलग मॉडल घरेलू बाज़ार में बिक्री के मामले में 15 प्रतिशत पर कब्जा जमा चुके हैं। कंपनी इस समय इसके अलग मॉडल्स की बिक्री करती है, जिसमें ईवी प्राइम, ईवी मैक्स के साथ साथ इसका डार्क एडिशन भी शामिल है। वहीं नेक्सन ईवी प्राइम की कीमत की बात करें तो इसे चौदह दशमलव चार नौ लाख रुपए की शुरुआती कीमत से लेकर ईवी मैक्स को अठारह दशमलव सात नौ लाख रुपए एक्स शोरूम की कीमत पर खरीदा जा सकता है। पचास हज़ार इलेक्ट्रिक कार की बिक्री का केवल एक रिकॉर्ड है, जो इस कार ने हाल ही में बनाया है। जबकि इससे पहले नेक्सन ईवी मैक्स एक और रिकॉर्ड बना चुकी है, जो कि कश्मीर से कन्याकुमारी तक की फास्टेस्ट ड्राइव का है, जो कि 4003 की यात्रा को केवल पचानवे घंटे और 46 मिनट चार दिन के अंदर में पूरा करने का है, जिसके ज़रिए ये साबित किया गया कि ये कार लगातार एक साथ कई शहरों को कवर करने में सक्षम है। वहीं ईवी मैक्स चार सौ तिरपन किलोमीटर तक की अराई सर्टिफाइड रेंज देने में सक्षम है, जिसने सड़क पर रिकॉर्ड बनाते समय 300 किलोमीटर तक की रेंज दी। वहीं कंपनी के मुताबिक केवल तीन सालों में ही पचास हज़ार इलेक्ट्रिक नेक्सन की बिक्री ये बताती है कि भारत इस समय ई मोबिलिटी के क्षेत्र में बदलाव के लिए कितना तैयार है, लेकिन ग्राहकों ने कंपनी पर भरोसा जताया और इलेक्ट्रिक कार को अपनाया है। टाटा मोटर्स ने हाल ही में नेक्सन ईवी में कुछ नए फीचर्स को जोड़ा है, जिसमें latest generation Harman infotainment touchscreen, जिसे कंपनी अपनी फ्लैगशिप गाड़ियों हैरियर और सफारी एसयूवी में ऑफर करती है, जबकि इसके top electric variant Max X Z L U X में नई जनरेशन एच डी डिस्प्ले, नए रिवर्स पार्किंग कैमरे जैसे और भी कई फीचर्स शामिल हैं, जिसमें इसका डार्क एडिशन भी शामिल है।